Hello guys, welcome back to my YouTube channel Lakshya infotech. तो आज जैसे कि आप सभी को बहुत समय से इंतज़ार था CTET के जो आवेदन हैं वो होने वाले हैं, तो उसके संदर्भ में एक विज्ञप्ति आई हुई है या कह सकते हैं Notification आया हुआ है। तो मैं आज आपको बताता हूँ Notification क्या है। तो केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा board, central board of secondary education में सार्वजनिक सार्वजनिक सूचना जो ये है दिनांक बीस दस दो हज़ार बाईस को आ चुकी है। तो पढ़ते हैं आगे की ओर, सार्वजनिक सूचना क्या है। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा CTET के सोलहवें संस्करण की परीक्षा कंप्यूटर आधारित test CBT online mode में दिसंबर 2022 से जनवरी 2023 के बीच आयोजित की जाएगी। उम्मीदवारों के प्रवेश पत्र परीक्षा के सटीक तारीख की सूचना दी जाएगी। विस्तृत सूचना बुलेटिन जिसमें परीक्षा पाठ्यक्रम, भाषा पात्रता, मानदंड, परीक्षा शुल्क, परीक्षा शहर और महत्वपूर्ण तिथियों का विवरण CTET की आधिकारिक website H T T P S C TET dot N I C dot in ही शीघ्र उपलब्ध होगा। ये साइट आपको जो है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी, तो वहाँ से क्लिक करके आप सीधे आप इसकी साइट पर जा सकते हैं। और इच्छुक उम्मीदवारों से अनुरोध है कि केवल उपयुक्त वेबसाइट से सूचना बुलेटिन डाउनलोड करके करें और आवेदन करने से पहले इसे ध्यान से पढ़ें। इच्छुक उम्मीदवारों को केवल CTET website यानी H T T P S C TET dot N I C dot in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन करना होगा। ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया जो है इकतीस दस दो हज़ार बाईस सोमवार से शुरू होगी तथा ऑनलाइन आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि चौबीस ग्यारह दो हज़ार बाईस गुरुवार बजे तक रहेगी, बारह बजे तक रहेगी। शुल्क का भुगतान जो है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार बाईस शुक्रवार तक पंद्रह तीस बजे से पहले किया जा सकता है। तो केंद्रीय शिक्षक पात्रता CTET का दिसंबर 2022 के लिए लागू आवेदन शुल्क जो है निम्न अनुसार है। श्रेणी पेपर फर्स्ट और सेकंड, दोनों पेपर और फर्स्ट एंड सेकंड जो है सामान्य ओबीसी के लिए आपको फर्स्ट और सेकंड के लिए आपको हज़ार रुपये पे करना पड़ेगा। अगर आप पहला पेपर देते हैं तो उसके लिए हज़ार देना, अगर आप दूसरा ही दूसरा देना चाहते हैं उसके लिए भी आपको हज़ार पड़ेगा। अगर आप दोनों पेपर देना चाहते हैं तो उसमें आपको जो है बारह सौ का शुल्क आवेदन देना, आवेदन शुल्क आपको देना पड़ेगा। और एस टी एस टी विकलांग के लिए जो है आपके लिए केवल पाँच सौ रुपये फीस पड़ेगी दोनों में से अगर आप एक करते हैं, और दोनों अगर आप करते हैं तो दोनों के लिए आपको छः सौ का भुगतान करना आवश्यक होगा। उम्मीदवार उम्मीदवारों द्वारा यह भी ध्यान रखें कि परीक्षा शहर में क्षमता की उपलब्धता के अनुसार उनको परीक्षा के शहर का विकल्प केवल ऑनलाइन आवेदन भरते समय पहले आओ और पहले पाओ आधार पर उपलब्ध होगा। जो उम्मीदवार अपना आवेदन पत्र पूर्ण करके परीक्षा शुल्क का भुगतान करें, कर देंगे, उनको पहले आओ पहले पाओ आधार पर उस समय उस विशेष शहर में उपलब्धता के अनुसार परीक्षा के शहर का आवंटन किया जाएगा। अगर आप सबसे पहले जो है आवेदन करते हैं इसमें। और जो जैसा कि इनका आप देख सकते हैं, पहले आओ पहले पाओ। अगर आप पहले जाते हैं और आपको जो शहर में आपको जो है अपना सेंटर चाहिए, स्टडी सेंटर या एग्जामिनेशन सेंटर कह सकते हैं, अगर आपको जिस शहर में चाहिए, अगर आपने वो भरा है तो आपको वो ज़रूर पहले मिलेगा। और किसी शहर में कुल क्षमता भी पोर्टल पर उपलब्ध रहेगी और किस शहर में कितने अभी सीट बचे हुए हैं वो आपको पोर्टल पर नज़र आ जाएंगी। आवेदन पत्र भरते समय या परीक्षा शुल्क भुगतान करते समय या परीक्षा शुल्क पोर्टल पर अपडेट होने के दौरान यदि किसी विशेष शहर की कुल क्षमता पूर्ण हो जाती है तो उम्मीदवारों को या तो किसी अन्य शहर का चयन करने या भुगतान को रद्द करने का विकल्प दिया जाएगा। जैसे कि अगर आपको अल्मोड़ा अगर आपको भरना है या रानीखेत भरना है या कहीं और जगह भरना है, हल्द्वानी भरना है, नैनीताल भरना है, किसी भी सेंटर पर अगर आपको भरना है और अगर वहाँ जो है आपकी सीटें खाली नहीं हैं तो अगर आप आवेदन रद्द करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं और अपना पैसा जो है आपने भरा है उसको रिफ़ंड ले सकते हैं। अन्यथा आप किसी अदर जो है अदर सिटी में या अदर स्टेट में, अदर स्टेट तो नहीं कह सकते, आप अदर जो है जगह आप जा सकते हैं और वहाँ आपको ये वरीयता मिलेगी कि आप वहाँ भर सकते हैं। तो अन्य शहर का चयन करने या भुगतान को रद्द करने का विकल्प आपको उसमें दिया जाएगा, यदि अगर कोई होगा इस टाइप का तो। तो यहाँ तक आपको जानकारी कैसी लगी है वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है और आप मेरी वीडियो को रेगुलर देखते रहते हैं तो ज़रूर से इस इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा और सबको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो कृपया इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपको ऐसी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको इसके चैनल पर मिल जाएंगी। और इसके ज, इसका जब पोर्टल स्टार्ट हो जाएगा जो है इकतीस दस से, तो मैं आपको इसका एक डेमो दे दूंगा कि कैसे आपको घर बैठे बैठे आपका ऑनलाइन फॉर्म भरना है। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching, thank you.